चलिए पहले हम बता, आज बात करते हैं हम आपका, देखो financial account की बात कर रहा हूँ। एग्जाम जो financial account का है, मेरे पास डेट शीट है, उसके अंदर आपका 27 तारीख को तो एसओएल वालों का है, 27 जनवरी को, तो बहुत टाइम है। इसके बाद रेगुलर वालों का है हमारा financial account 8 जनवरी, और एसओएल वालों का है, प्रोग्राम वालों का, इनका है 9 जनवरी। तो 8 तारीख को एक पेपर financial account होगा, तो 9 तारीख वाले बच्चे देख पाएंगे। अब हम मान के चलते हैं सर फाइनेंशियल जो अकाउंट है ना, बहुत बच्चे क्या करते हैं, पढ़ने का अगर मेथड ना पता हो तो गलत सलत पढ़ के और फिर इतना सारा कई बच्चे पढ़ भी लेते हैं और एग्जाम वाला नहीं पढ़ते, बाकी इधर उधर की बातें पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो अगर मैं <clears throat> आपके बात करूं financial account में, तो ओवरऑल आपके ना 5 यूनिट हैं, 5 यूनिट है। पढ़ने का तरीका भी देखना किस तरीके से पढ़ना है आपने, ठीक है। 5 यूनिट है और सभी बच्चे ना, बहुत सारे बच्चे जो कॉरेस्पॉन्डेंस वाले हैं वो एसओएल की बुक पे 100% डिपेंडेंट हो जाते हैं। इसमें से हमारा है यूनिट नंबर 1, ठीक है। बहुत सारे बच्चे जो है वो किस पे डिपेंडेंट हो जाते हैं, एसओएल के उस पे पूरा डिपेंड हो जाते हैं। यूनिट नंबर 2 है, यूनिट नंबर 3, यूनिट नंबर 4 और यूनिट नंबर 5, ठीक है। आपका पढ़ने का तरीका कैसे होना चाहिए, जो बच्चे अभी भी ज्वाइन कर रहे हैं या अभी पढ़ना स्टार्ट किया है या अभी तक कुछ नहीं पढ़ा था, बस हम क्लासेस लेके टाइम पास कर रहे थे, उन सभी को बता दूं यूनिट नंबर 1 को बिल्कुल भी अभी नहीं पढ़ना है। ये यूनिट फुल्ली थ्योरेटिकल है, ठीक है। हालांकि जब आप यूनिट नंबर 1 चेक करोगे तो 1 किताब के अंदर सबसे बड़ा यूनिट नंबर 1 है हमारे, सबसे बड़ा। कितने 7 चैप्टर है उसके अंदर। अगर किताब में चेक करोगे, बच्चा क्या करेगा यार यूनिट 1 खत्म करते हैं, और यूनिट 1 में थ्योरी है, जो सेलेक्टेड थ्योरी आएंगी पेपर में वो मैं बता दूंगा एग्जाम से पहले आपका। जैसे क्या प्रिंसिपल आएगा, अजम्पशन आएगा, डेप्रिसिएशन, प्रिंसिपल अजम्पशन हो गया, या फिर उसके अंदर आ जाता है आपका accrual basis accounting, cash basis accounting में डिफरेंस, या कुछ और एक पॉइंट है पेटी कैश वगैरह, वो मैं बता दूंगा थ्योरी। तो यूनिट नंबर 1 तो आप बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है अभी फिलहाल के लिए आप सभी बच्चों को, और ये यूनिट नंबर 1 कम मार्क्स का भी है, क्लियर। तो यूनिट 1 बिल्कुल भी फोकस नहीं करना। आप किताब में भी देखोगे, किसी में भी देखोगे, एसओएल की बुक ले आए आप सब, तो अगली क्लास में लाना, बच्चे भी देख लेंगे। तो एसओएल की जो रहने वाली है, अब कहीं ये रुक तो नहीं रही वीडियो, ठीक है। और जो sol वाली जो वीडियो है, बुक्स है, उसके अंदर काफी सारा एरर है, उसमें सिंगल एंट्री भी दिया हुआ है जो कि सिलेबस का पार्ट नहीं है, फाइनल अकाउंट दिया ही नहीं जो कि सिलेबस का पार्ट है, वो तो du की गलती है। तो सबसे पहले आप जब financial account पढ़ रहे हो तो जो sol की किताब है, अगर sol का बच्चा है तो इसको बिल्कुल भी ना देखे, नहीं तो आप परेशान होगे और कुछ नहीं मिलने वाला, कुछ हासिल नहीं होने वाला, इस बात का ध्यान रखना। एफए की बात कर रहा हूं मैं, ऐसा नहीं कह रहा कि sol की कोई किताब ना देखे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बाकी जो आपके वैक सैक इन सब के जो बुक हैं उनको देखिए, उसी में से पेपर आएगा, लेकिन एफए को मत देखना। एफए की बुक मैंने पूरी उसके देख ली है, बहुत सारे एरर के साथ साथ गलत सिलेबस उसमें डाला हुआ है, क्योंकि काफी सारे बच्चे सोचते हैं यार मैंने फीस दी है तो किताब मिलेगी उसी से पढ़ लेंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एफए की बुक के लिए बोल रहा हूं मैं सिर्फ, ठीक है। अब यूनिट नंबर टू की बात करते हैं। सर यूनिट नंबर टू में ना जो चैप्टर है ना, पहला चैप्टर हमारा है डेप्रीशिएशन का, जिसका नाम बदल के रख दिया गया है पीपीई, और दूसरा चैप्टर हमारा है यहाँ पे इन्वेंट्री, और तीसरा चैप्टर आपका है यहाँ पे एएस नाइन, और चौथा चैप्टर यहाँ पे है एएस ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। तो सर इसमें से हमें कैसे करना चाहिए, देखो एग्जाम के बच्चे हैं बड़े कम टाइम, तो इसमें से सबसे पहले आप कर, करेंगे क्या, आप इन्वेंट्री कर सकते हो। देखो इन्वेंट्री का क्वेश्चन पक्का ना, और इतना आसान चैप्टर इन्वेंट्री कि आपको उससे पिछला कोई लेना देना नहीं है। तो नंबर वन पे तो मैं कह रहा हूं बच्चों को गाइड कर रहा हूं, ये कर लो, दस नंबर तो आपके पक्के हो गए। एक क्वेश्चन आपका आएगा उन्नीस नंबर का, आपके पेपर में आएंगे टोटल पांच क्वेश्चन, ठीक है, ध्यान रखिएगा, उन्नीस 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 करके पांच क्वेश्चन आएंगे। जैसे हमारा क्वेश्चन नंबर वन होगा, ठीक है, ऐसे बनेगा पेपर। क्वेश्चन नंबर वन में ए पार्ट और बी पार्ट और, और में भी रहेगा हमारा ए पार्ट और बी पार्ट, ठीक है। तो पंद्रह नंबर का ये यूनिट बनता है, ठीक है, और पंद्रह नंबर का अगर ये यूनिट, अगर मैं टोटल बात करूं तो सौ नंबर का पेपर है, तो पंद्रह नंबर का ये वाला यूनिट बन रहा है, लेकिन पेपर के लिए चौदह नंबर का यूनिट बन जाता है क्योंकि वहां पे उन्नीस नंबर का क्वेश्चन आ रहा है। तो ए पार्ट बी पार्ट, इसी के अंदर चांसेस है कि ए पार्ट आपको पूरा थ्योरी का मिल जाएगा, एक दस बारह नंबर, या उसके अंदर सेक्शन पॉइंट्स दे देंगे, और इन्वेंट्री वाला क्वेश्चन यही देखने को मिल जाए आपको। तो सबसे पहले इन्वेंट्री करिए, यूट्यूब पे पूरा का पूरा वीडियो भी डाल दिया है, एप्लीकेशन वाले बच्चों को भी पूरा लाइव क्लास में करा दिया है, बुक के क्वेश्चंस लगभग लगभग कर लिए हैं, बहुत सिंपल सा है, इसमें लीफो फीफो वेटेड एवरेज और आपका पीरियोडिक मेथड वगैरह होता है, तो इसको ध्यान रखना है। इसके बाद सर आप नंबर दो पे इसको करिए। अब जिन बच्चों का इलेवेंथ में डेप्रीशिएशन बहुत अच्छे से स्ट्रांग था वो करे नंबर दो पे। जिस बच्चे ने ग्यारहवीं में डेप्रीशिएशन छोड़ ही दिया था, क्योंकि जो इलेवेंथ के अंदर रहता है ना कि डेप्रीशिएशन चैप्टर में एक बच्चों को डर लगा रहता है, वो छोड़ देते हैं, अच्छे से, अच्छे से प्रैक्टिस नहीं करते हैं, तो वो दूसरे नंबर पे बिल्कुल भी ना करें, पहले नंबर पे ये हो गया। तीसरे यूनिट में बात करें तो तीसरे यूनिट में हमारा दो चैप्टर है, नंबर वन फाइनल अकाउंट और नंबर टू एनपीओ, बस दो ही चैप्टर हैं। सर तीसरे यूनिट अगर आपको डेप्रीशिएशन आता है तो डेप्रीशिएशन चूज करिए, अदरवाइज नंबर दो पे इसको रखिए या फिर इसके बाद तो थ्री पे ही आ जाएगा। ये वाला चैप्टर हर बच्चे को आता है। कब आता है सर? फाइनल अकाउंट का आता है, और मैंने पूरा डिटेल में करवाया हुआ है, बुक के क्वेश्चंस कराए हुए हैं बिल्कुल। इसके अंदर अगर कोई बच्चा साइंस का है वो तो वो भी कर सकता है। मैंने बताया डायरेक्ट एक्सपेंस, इनडायरेक्ट एक्सपेंस, सारे एडजस्टमेंट को अलग अलग बताया हुआ है, तो ये करिए, ठीक है। मैं चैप्टर के यूनिट के साथ नाम भी बताता जा रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आ जाते हैं सर यूनिट नंबर फोर। इसके अंदर सबसे बड़ा यूनिट और सबसे मेन यूनिट यही माना जाता है। सबसे पहले हमारा ब्रांच है और ये यूनिट हमारा पच्चीस नंबर का माना जाता है। सभी यूनिट बीस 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 का होता है, ये यूनिट पच्चीस और पहला यूनिट पंद्रह का है, ऐसे इसको डिवाइड किया हुआ है। तो ऑब्वियस से ज्यादा नंबर का है, तो ब्रांच है और इसके बाद डिपार्टमेंटल जो चल रहा है और एक लीज है। बहुत बच्चे डिमांड करते हैं सर लीज करा दो, इसलिए मैंने लीज पहले ही करा दिया और कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन और भी करा देंगे, ठीक है। ये तीन चैप्टर है। तो सर अब देखिए बहुत कम सिलेबस है आपका सेमेस्टर वन का, बहुत कम सिलेबस, लेकिन आपने स्ट्रेटेजी से किया। आप मान लीजिए इन्वेंट्री चैप्टर में पता है कितने दिन लगेगा? हद मार के दो दिन, हद मार के दो दिन अगर आप खत्म करने बैठोगे तो। अगर आपने पहले से कर रखा है रिवीजन एक दिन में खत्म। इन्वेंट्री में इतने, डेप्रिसिएशन में कितने लगेंगे? हद मार के चार दिन, एक दिन एसएलएम कर लोगे, एक दिन डब्ल्यूडीवी कर लोगे, एक दिन चेंज मेथड कर लोगे, एक दिन प्रोविजन कर लोगे, ठीक है। बस चार दिन में आपका खत्म हो जाएगा। तो अगर मैं टाइम भी लिखूं तो इसके अंदर दो दिन लगने हैं आपके, टू डेज, व्हाइट वाला डेज के ऊपर मैं काउंट कर रहा हूं, इसके अंदर लगने हैं चार, तो कितने दिन हो गए सर हमारे? छह दिन। फाइनल अकाउंट में आप जितना जल्दी कर सकते हो जितना कम कर सकते हो। टोटल कितने एडजस्टमेंट करवाए थे इसके मैंने फाइनल अकाउंट के, अगर आपको याद हो तो? हाँ हाँ ट्वेंटी थ्री यानी पच्चीस एडजस्टमेंट है। पच्चीस एडजस्टमेंट, एक एडजस्टमेंट पांच मिनट, सात मिनट, दस मिनट की मान लेते हैं, तो टोटल ढाई सौ मिनट हो जाते हैं। तो ढाई सौ मिनट को आप करोगे तो चार घंटे के अंदर हो जाता है। तो आपका मेन क्या है इसके अंदर, पहले फोकस करना है, फिर सारे एडजस्टमेंट, फिर प्रैक्टिस करना है। फिर भी इसके अंदर मैं अगर टाइम लेके चलूँ ना आपको जनरली, तो आप इसको भी चार दिन में बड़े आसानी से खत्म कर सकते हो। और ना खत्म करने को महीना भी लगेगा। हमने क्लास में किया था तो एक महीने से ऊपर लगा था, हमने डेली किया था। अब तो एग्जाम आ गए हैं तो आपको एग्जाम के हिसाब से सोचना है, ठीक है। देखो ये दोनों कर लिए, आपके कितने नंबर पक्के हो गए सर? उन्नीस नंबर पूरे पक्के, डन, कोई नहीं काट सकता। ये दोनों चैप्टर कर लिए, उन्नीस नंबर डन। सर इसमें से थ्योरी आएगा भी, मैं आऊंगा इसके ऊपर भी, ठीक है। एनपीओ नहीं करना। इसके बाद जिस बच्चे को डेप्रीशिएशन पहले आता है वही करे, नहीं तो एक नंबर ये, दो नंबर वो, तीसरे नंबर पे इस पे आ जाए। इस चैप्टर का पीछे से कोई लेना देना ही नहीं है, किसी भी चैप्टर से लेना देना नहीं है। कहीं सोचोगे सर ये वाला आएगा ही नहीं है, किसी से, ये इंडिविजुअल चैप्टर है, किसी से लेना देना है। हाँ थोड़ा बहुत फाइनल अकाउंट का थोड़ा बहुत ऐसा खर्चा इनकम करके दिमाग में आएगा। इसके बाद आप क्या कर ले सर, ये कर लें। और नंबर पांच पे नहीं, तीन तो यही हो गया था ना, नंबर चार ये होगा। ये व्हाइट वाला तो टाइम था।
नंबर तीन पे कर लिया, नंबर चार पे ये करना है, नंबर पांच पे ये करना है, नंबर छह पे ये करना है, ठीक है। अब इसके अंदर देखो कितना कितना टाइम लगेगा। आप ब्रांच के अंदर हाँ पांच दिन लग जाएंगे क्योंकि ये न्यू कॉन्सेप्ट है, पहले कभी नहीं किया है। चार से पांच दिन, वैसे मैं पांच दिन इनफ टू इनफ बोल रहा हूं। और डिपार्टमेंटल अगर आपने ब्रांच कर लिया है तो अब मैं बोल रहा हूँ सारी वीडियोस अवेलेबल है, आराम से कर सकते हो, दो दिन में आप इसे निपटा सकते हो। बस इसमें स्टॉक रिजर्व का कॉन्सेप्ट है और ये आप दो दिन में निपटा सकते हो। तो टोटल अगर मैं डेज काउंट करूँ ना तो चार और दो छह और चार दस, दस और पांच पंद्रह, पंद्रह और दो सत्रह और सत्रह और दो उन्नीस, ये उन्नीस दिन बच जाते हैं, बन जाते हैं, जिसके अंदर आपके सारे के सारे प्रैक्टिकल प्रॉब्लम, जो इतनी मोटी बुक है सरदर्दी खत्म उन्नीस दिन के अंदर। और आज तारीख हो गई बारह और आपके पेपर है नौ को, तो बारह में कितने बचे दिन हमारे पास, बाईस और नौ, बारह है ना, बारह में सॉरी अठारह और नौ आपके पास अट्ठाईस, यानी पच्चीस दिन तो है आपके पास एवरेज मान के चले तो पच्चीस दिन है। लेकिन बच्चे कहेंगे सर हमारा तो चौदह से पेपर स्टार्ट है तो या सोलह से स्टार्ट है या फिर हमारा इक्कीस से स्टार्ट है, तो देखो वो चीजें तो आपको मैनेज करना पड़ेगा। तो मैं उसके अकॉर्डिंग आपको सारी की सारी चीजें बता रहा हूँ, ठीक है। आ, अरे शिट, चलिए एक बार चेक करिएगा आया नहीं आया आपके पास। मैंने रिकनेक्ट तो कर दिया, यहाँ भी आ रहा है, ठीक है, आ गया होगा, देखिए अब आप। तो मैं क्या कह रहा था, वो डिस्कनेक्ट हो गया था कि इसमें उन्नीस दिन है आपके पास, इनफ टाइम है, लेकिन अब इसको स्ट्रेटेजी के साथ चलना है, स्ट्रेटेजी के साथ चलोगे तब खत्म हो पाएगा। बच्चा क्या करता है, पहले सबसे पहले यूनिट नंबर वन उठा लेगा, सात आठ चैप्टर कर लेगा, पेपर में कुछ आएगा नहीं उसमें से, वो जर्नल एंट्री कैश बुक ये सब करेगा। देखो जर्नल एंट्री कैश बुक या फिर आपका वाउचर, ये सारे चैप्टर उन बच्चों के लिए है जो साइंस साइड से कॉमर्स में जंप कर जाते हैं या आर्ट साइड से कॉमर्स में जंप कर जाते हैं। उनको बेसिक सिखाने के लिए ये यूनिट यूनिवर्सिटी को मजबूरन डालना पड़ता है, ये उनके लिए है। कॉमर्स वाले बच्चों के लिए तो यूनिट टू से स्टार्ट होता है आपका हमेशा, ठीक है।
अब सर इसके अंदर अगर इतने चैप्टर कर लेते हैं तो हमारे मार्क्स कितने आएंगे? सर मार्क्स कितने आएंगे आपके? पंद्रह नंबर, उन्नीस नंबर यहाँ पे कंफर्म कर लीजिए, प्लस उन्नीस नंबर दूसरे यूनिट में कंफर्म कर लीजिए, प्लस उन्नीस आप बीस नंबर तीसरे यूनिट में कम कंफर्म कर लीजिए। तो ये आपका नाइन्टी का पेपर आएगा। नाइन्टी में से कितने बन गए? फिफ्टी एट मार्क्स आ गए। देखिए आपके फिफ्टी एट मार्क्स आ गए, ठीक है, अट्ठावन, नाइन्टी में से आपके फिफ्टी एट मार्क्स आ गए। अब ये थ्योरी तो आप छोड़ के जाओगे नहीं, थ्योरी करके जाओगे तो पंद्रह नंबर यहां से आ जाएंगे आपके, ठीक है। तो प्लस पंद्रह नंबर इसको जोड़ लीजिए, फिफ्टी एट और प्लस पंद्रह नंबर, तो सेवेंटी थ्री हो गए। देखिए नब्बे में से सेवेंटी थ्री अगर आप स्कोर कर रहे हैं तो बहुत अच्छा मार्क्स है, नब्बे में से सेवेंटी थ्री। अब बात करते हैं सर कंप्यूटर। कंप्यूटर के भी थ्योरी तो आप छोड़ोगे नहीं, इसमें से भी आपके कम से कम दस से पंद्रह नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपके सेवेंटी थ्री और प्लस में पंद्रह नंबर, तो अट्ठासी मार्क्स का आपका लगभग लगभग हो जाता है, अट्ठासी नंबर का, यानी नब्बे नंबर का पूरा ही पेपर हो गया। अब क्वेश्चन मार्क आता है सर ए एस नाइन, इसमें से भी थ्योरी आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता, आएगा तो आपको और में ऑप्शन में मिलेगा। सर एनपीओ छोड़ दिया, एनपीओ और इसमें ना ज्यादातर चॉइस आता है, लेकिन मैं तो करवाऊंगा, ठीक है ना, ज्यादातर चॉइस आता है लेकिन मैं करवा दूंगा। तो पेपर का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से बनेगा, मैं बता देता हूं सर पेपर कैसे बनेगा। क्वेश्चन नंबर वन बनेगा, इसका ए पार्ट और बी पार्ट, ये भी थ्योरी और ये भी थ्योरी, और में आ जाएगा ए पार्ट और बी पार्ट, ये भी थ्योरी और ये हो सकता है प्रैक्टिकल हो जाए, ठीक है। क्वेश्चन कितने का है? उन्नीस नंबर का। फर्स्ट क्वेश्चन खत्म। सर क्वेश्चन नंबर टू बनेगा अब। Question number two, question number two, इसके अंदर ए पार्ट और बी पार्ट, और में आएगा आपका ए पार्ट और बी पार्ट। सर इसमें एक डेप्रीशिएशन का क्वेश्चन हो जाएगा, हो सकता है एक इन्वेंट्री का क्वेश्चन हो, फिर यहाँ पे एक डेप्रीशिएशन का क्वेश्चन होगा, हो सकता है आपका इन्वेंट्री का क्वेश्चन हो कोई, और यहाँ प्रैक्टिकल में भी आपको इन्वेंट्री का क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन बनेगा सर, क्वेश्चन नंबर जो तीन बनेगा ए पार्ट और कुछ भी नहीं होगा, और इसके ए पार्ट, ये अकेला क्वेश्चन, ये फाइनल अकाउंट का क्वेश्चन हो सकता है आपका, और ये एनपीओ का क्वेश्चन हो सकता है। ये बनेगा हमारा question number three. Question number four sir, question number four क्या बनेगा? ए पार्ट और ये बनेगा हमारा ब्रांच, और में आ जाएगा हमारा ए पार्ट और बी पार्ट में ऐसे क्वेश्चन आ जाएगा, ब्रांच का फिर अगेन क्वेश्चन दे देंगे, और या फिर आपको लीज का क्वेश्चन दे देंगे, या डिपार्टमेंटल का क्वेश्चन एक ऐड कर देंगे। ब्रांच में छोटा सा क्वेश्चन स्टॉक रिजर्व वगैरह पूछ लिया ये। सर क्वेश्चन नंबर पांच बनेगा। क्वेश्चन नंबर पांच, सबसे पहले ए पार्ट यानी कंप्यूटर की थ्योरी दे देंगे आपको, और बी पार्ट में आपको हो सकता है लीज दे दें, और में आ जाएगा आपका किसका, ए पार्ट और बी पार्ट। फिर यहाँ पे डिपार्टमेंटल का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या फिर कोई और थ्योरी यहाँ पे दे सकते हैं। इस तरीके से पूरा का पूरा पैटर्न आपका डिजाइन होगा। अब मैंने ऐसा कहा है तो बिल्कुल ऐसा, मतलब कि मान के चलो नाइन्टी परसेंट यही स्ट्रक्चर रहने वाला है आपके पेपर का, लेकिन कई बार हो सकता है चौथे क्वेश्चन को यहाँ पे डाल दिया दूसरे पे, दूसरे को चौथे को, लेकिन यूनिट वाइज आपका यही स्ट्रक्चर बनता है।
नहीं, टैली देखो सब बच्चे करके रखा होता है, उसमें फंक्शंस की वगैरह है, वो आप खुद कर लोगे। मैं वीडियो डाल दूंगा दूसरे ट्यूटर के, मैं वीडियो डाल दूंगा जिसके अंदर टैली के बारे में सब कुछ बताया हुआ है, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। मैं अपने हिसाब से देख के आ, कौन सी वीडियो आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा वो मैं फोल्डर में डलवा दूंगा, ठीक है। तो ये सारा का सारा स्ट्रक्चर है। तो मेरे हिसाब से आपकी थोड़ी बहुत समस्या तो क्लियर हुई होगी, और आपको अभी से पढ़ना पड़ेगा। आप सोचोगे ना कल से पढ़ेंगे परसों से पढ़ेंगे, नहीं, आप इन्वेंट्री खत्म कर दो, रिवीजन में रखो, फिर डेप्रिसिएशन करते हो तो डेप्रिसिएशन नहीं तो फाइनल अकाउंट कर दो। पेपर के ड्यूरेशन में आपको लग रहा है कि हमारा पेपर, जैसे मैं अगर डेट शीट देख पा रहा हूँ तो 21 तारीख के बाद फिर 28 तारीख, 28 के बाद फिर आपका 3, यानी हमें अगर इसमें देखा जाए एफए में छुट्टी की बात करें तो प्रोग्राम वाले बच्चों की छुट्टी पड़ रही है 5 से 6 दिन की, और सेम ऐसे देखा जाए 2 के बाद सीधा 8 को 6 दिन की उसके मान लेते हैं, और फिर आगे देखा जाए हमारा आ, तो उनके भी छः, सब में छः छः पाँच पाँच दिन की छुट्टी है, अच्छी छुट्टी है। लेकिन आप सोचोगे ना पाँच पाँच छः छः दिन में हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे और कर लेंगे, 5-6 दिन ना उसमें टेंशन में तो आपका एक ही चैप्टर होगा, शायद इन्वेंट्री हो फिर तो, और कुछ होगा ही नहीं उस टाइम पे, सिर्फ रहेगा ये भी करना ये अभी सारा निपटा लो। और जो बच्चा अभी से रिवीजन करने लग जाएगा निपटा के 5-6 दिन में सिर्फ और सिर्फ 10 ईयर के क्वेश्चन प्रैक्टिस करेगा। पढ़ने का क्या तरीका होगा सर? पढ़ने का बड़ा सिंपल सा तरीका है, पहले जो मैंने वीडियो में करा रखे हैं क्वेश्चन इनफ है वही करिए, उसके अलावा बुक, अब बुक के लिए मैं रिकमेंडेशन नहीं करूंगा। और प्लस 10 ईयर ले लीजिए और 10 ईयर के क्वेश्चन आप सॉल्व करिए। शिवदास का 10 ईयर ले लीजिए, आपको इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा, और इसके क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करिए। जिन बच्चों को अवेलेबल नहीं होता, क्योंकि काफी सारे बच्चे यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं, तो मैं बता देता हूँ, नंबर दे देता हूँ मैं। और नंबर क्या है वहाँ का, G R I S H, Girish ji है ना, एच कहाँ गया भाई नंबर ये है, आप कांटेक्ट कर सकते हैं 10 से 6 के बीच में, सेवन जीरो एक दो तीन four seven six three zero. और ये कोई भी प्रमोशनल नहीं है, जिसको जहाँ से लेना है भैया लीजिए, क्योंकि ये किताब है। अगर मैं बोलता हूँ आपको कि जे आर मोंगा ले लीजिए, तो मैं सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि इसमें क्वेश्चंस हैं। अगर मैं ट्वेल्थ में बोलूँ भैया टी एस ग्रेवाल ले लो, तो इसका मतलब कोई प्रमोशन नहीं है, ऑप्शन यही है आपके पास टी एस ग्रेवाल लेना अकाउंट्स का, ठीक है। तो ये ले लेंगे, पहले मेरी वीडियोस को देख लेंगे फाइनल अकाउंट, उसके बाद सारा का सारा फाइनल अकाउंट निपटा दीजिए किससे, 10 ईयर्स। और 10 ईयर्स से आप मान लेते हैं कि 10 क्वेश्चन दे रखा है, तो 10 के 10 नहीं करना, आप 5 क्वेश्चन तो लिख के करिए, क्योंकि प्रैक्टिस होना बहुत जरूरी है, और 5 क्वेश्चन को एंट्री मार्क कर करके कर लीजिए। अब वहां पे ये मत सोचिएगा 10 ईयर गंदा हो जाएगा फिर क्या करेंगे, नहीं, वो आपका यूजलेस है, बिकेगा भी नहीं अगले साल, तो जैसे भी इस्तेमाल करना है आपको करना है वो, ठीक है ना। तो ये पढ़ाई का तरीका रहेगा जिससे आप 15 से 20 दिन के अंदर जो टाइम आपके पास है इसमें सिलेबस खत्म कर सकते हैं। और पढ़ने का भी डेली आप इसमें कम से कम आपको 2 आवर्स तो देने ही देने पड़ेंगे।
क्लियर है? यूट्यूब पे जो बच्चा पढ़ रहा है प्लेलिस्ट है, और जो बच्चा ऑफलाइन में है जिससे जो भी डाउट होते हैं, डाउट सेशन के लिए कुछ बच्चों का क्लियरेंस नहीं हो रहा था, सर मेरे डाउट क्लियर नहीं हो रहे, उसका डाउट का क्लियरेंस आपका एक से दो दिन में सभी डाउट के लिए एक अलग नंबर अलॉट करना पड़ेगा, क्योंकि मेरे एक ही नंबर पे तीन से चार सब्जेक्ट डले हुए थे तो वहां पे दिक्कत हो गई, कंप्लेंट का भी वही था। अब मैं नया नंबर एक अलॉट कर दूंगा जिसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है ना। तो चलिए होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। और किसी का कोई डाउट है क्या?